Welcome to our channel Exam Cluster. इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ssc exams का ड्रेस कोड क्या होता है। जैसे कि स्कूल का एग्जाम का ड्रेस कोड होता है, कॉलेज के एग्जाम का ड्रेस कोड होता है, उसी तरह से क्या है ssc exams का भी ड्रेस कोड होता है। तो वो मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा कि एसएससी का एक जब एग्जाम देने आप जाते हो तो आप क्या पहन के जा सकते हो, क्या पहन के नहीं जा सकते हो, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो अगर आपको ssc exams dress code के बारे में जानना है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आप exam center में क्या-क्या चीज़ें पहनकर नहीं जा सकते। मतलब कि बहुत सारे एग्ज़ाम सेंटर्स होते हैं जिनमें रूल थोड़ा-थोड़ा चेंज होता है, बट ये कुछ कॉमन चीज़ें हैं जो किसी भी exam center में आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। तो इन चीज़ों को आप एकदम दिमाग में रखिएगा क्योंकि इससे आपको प्रॉब्लम हो सकता है। सबसे पहला तो है बेल्ट। बेल्ट और उसके जैसा कोई भी जो दूसरा चीज़ होता है वो आप नहीं पहन सकते हो। वो आपको बेल्ट वगैरह सारा कुछ खुलवा देते हैं exam center में घुसने से पहले ही। तो बेल्ट वगैरह अगर आपके पास है तो उसे पहन के मत जाइएगा। और उसके बाद दूसरा होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, मतलब कि जो इलेक्ट्रिक वॉचेज़ हो गया या जो भी कुछ है वो आपको नहीं लेकर के जाना है। तो अगर आपके पास इलेक्ट्रिक वॉच वगैरह है तो वो भी रख दीजिएगा। और दूसरा बात है कि अगर आपके पास अगर इलेक्ट्रिक वॉच नहीं है, दूसरा एनालॉग वॉच भी है, मतलब नॉर्मल वाला घड़ी है, तब भी आप पहन के नहीं जा सकते हो, वो भी आपको खुलवा देंगे। तो घड़ी वगैरह कुछ भी पहन के मत जाइएगा। उसके बाद आगे है नो मेटल्स, मतलब कि आप कोई भी मेटल लेकर के अंदर नहीं आ सकते हो। जैसे कि चेन हो गया, जो गले में हम चेन पहनते हैं, इयररिंग्स हो गया या अंगूठी हो गया, ये जितना भी चीज़ है सब कुछ आपको खोलना पड़ेगा। तो अच्छा यही होगा कि आप पहले ही इनको खोल करके अपने बैग वगैरह में रख दीजिए जहाँ पर भी आप अपना सामान रखते हो। तो ये सब पहन के मत जाइएगा, चेन वगैरह, इयररिंग्स वगैरह, क्योंकि ये सब अलाउ नहीं किया जाता है। मतलब मेटल आप अंदर नहीं लेकर के जा सकते हो। कॉइन्स एक्सेप्शनल होता है, कभी कभार किसी सेंटर में कॉइन्स अंदर ले जाने दे दिया जाता है, तो किसी किसी exam center में कॉइन्स भी अंदर ले जाने के लिए नहीं दिया जाता है। तो बेसिकली मेटल्स not allowed. उसके बाद आगे है no unnecessary items. Unnecessary items जैसे कि बहुत लोग होते हैं, जैसे लड़कियां क्या करती हैं कि बाल में क्लिप्स वगैरह लगा के जाती हैं, लड़के होते हैं जो हाथ में रिस्ट बैंड वगैरह पहने होते हैं कुछ फैशन के लिए वगैरह वगैरह, और टोपी वगैरह, तो ये सब चीज़ अलाउ नहीं किया जाता है। तो अगर आपके पास कुछ भी ऐसा चीज़ है जो अननेसेसरी है तो वो आप एकदम लेकर के मत जाइए, उसे फिर आपको खोल के या तो आप अपने बैग में रखना पड़ेगा, या तो फिर आपको वहाँ एक बॉक्स दिया जाएगा उसमें डालना पड़ेगा, जो कि बाद में कोई भी लेकर के चला जा सकता है, उसमें कोई वो गारंटी नहीं लेते हैं चोरी वगैरह का। तो अगर आपके पास कुछ भी अगर ऐसा है, हेयर बैंड हो गया या हेयर क्लिप्स हो गया या रिस्ट बैंड हो गया या कैप टोपी वगैरह, कुछ भी अननेसेसरी आइटम्स जो कि फैशन के लिए होता है, तो वो सारा चीज़ आप पहले डंप करके जाइए, उसे पहन के मत जाइएगा exam center में। तो ये कुछ चीज़ थी जो आपको हर एक exam center में कॉमन है, आपको ये सब चीज़ पहनने एकदम नहीं दिया जाएगा। अब आगे देखते हैं कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है जो एग्ज़ाम सेंटर्स के ऊपर डिपेंड करता है, उनको देखते हैं अब आगे। तो अगर exam center के ऊपर बात किया जाए कि आपको क्या नहीं पहनना चाहिए तो वो यार देख लीजिए। जैसे कि ये अभी ठंडा आने वाला है, ठंडा का एग्जाम्स, गर्मी के टाइम के लिए मैं आगे बताऊंगा, पहले ठंडा वाला में देख लीजिए। तो ठंडा के एग्जाम में बेसिकली हम लोग क्या करते हैं कि टोपी वगैरह पहन के चलाते हैं। ये देखिए गर्मी वाला टोपी है ये वाला और ये वाला, तो ये तो आपको ऐसे भी अलाउ नहीं करेंगे क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि कैप्स वगैरह अलाउड नहीं होते हैं।
उसके बाद फिर जो ठंडे के टाइम पे होता है ये वाला टोपी, वुलन वाला जो टोपी वगैरह होता है, ये सब भी अलाउ नहीं किया जाता है। सेंटर पे टू सेंटर डिपेंड करता है, किसी किसी सेंटर में मे बी अलाउ कर दे, but most probably ninety percent chance है कि आपको बोला जाएगा कि इसे खोल करके आइए, ये आप अंदर नहीं ले जा सकते हो। तो जो टोपी वगैरह होता है इसे आप पहन के ना ही जाएँ तो ही ठीक है। और उसके बाद आता है जैकेट्स वगैरह। तो देखिए मैंने क्या बोला कि यहाँ क्या लिखा है, जैकेट्स एंड हेवी क्लोथ्स। तो बेसिकली होता क्या है कि बहुत सारे एग्जाम सेंटर्स में ये जो जैकेट्स वगैरह होते हैं इसको अलाउ नहीं किया जाता है। आपको बोल दिया जाता है कि जैकेट्स खोल करके आइए। तो ऐसे में प्रॉब्लम हो जाता है कि ठंडे के टाइम पे अगर आप अच्छे जैकेट खुलवा देगा तो आपको बहुत अनकंफर्टेबल फील होगा, ठंडा लगेगा, आप एग्जाम ठीक से नहीं दे पाओगे। इसलिए बेसिक कोशिश कीजिएगा कि स्वेटर्स को चूज़ करने के लिए एज़ कंपेयर टू जैकेट। और क्योंकि ज़रूरी नहीं कि सारे exam center में आपको जैकेट के लिए बोला जाए, जैकेट तो चेक होगा ही होगा, स्वेटर्स भी चेक होगा, वो सारा कुछ चेक करेंगे, बट जैकेट होता है कि बहुत बार खुलवा देते हैं। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैं एक exam center पे गया था तो मैं तो स्वेटर पहन करके गया था, बट बहुत सारे लोग ऐसा मोटा वाला जैकेट पहन के गए थे तो उनसे बोला गया कि आप लोग जैकेट खोल दीजिए। फिर उनको नॉर्मल शर्ट में ही जा करके एग्ज़ाम देना पड़ा और बहुत ठंड भी था तो उनको प्रॉब्लम हुआ था। तो बेसिकली इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अगर आपके पास अगर नॉर्मल स्वेटर है तो नॉर्मल स्वेटर ही पहन के जाया कीजिए, ऐसा जैकेट्स वगैरह को अवॉइड कीजिए। मोटा जो कि थोड़ा मोटा कपड़ा वगैरह होता है, जैकेट वगैरह जिसमें ढेर सारा पॉकेट्स वगैरह होता है, मतलब फैशनेबल फैशन के चक्कर में वो लोग आपको परेशान करेंगे वहाँ थोड़ा, तो इन सबको अवॉइड कीजिएगा। अब चलिए देखते हैं कि आप क्या पहन सकते हो जिसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो देखिए जैसे कि लड़कियों के लिए है कि सूट वगैरह पहन लीजिए कॉमन सा, लड़कों के लिए है कि जीन्स टी शर्ट और नॉर्मल यही सब, मतलब प्लेन कपड़ा होगा तो आप वो आपको कभी डिस्टर्ब नहीं करेंगे इन सब चीज़ों के लिए। और दूसरा चीज़ है जूता, अगर जूता को लेकर के डाउट है आपके मन में तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, जूता पहन के आप जा सकते हो, को, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बस केवल होगा कि वो जूता खोल के चेक करेंगे, मतलब जूता खोल के झाड़ के सब कुछ देखेंगे जूता के अंदर कुछ है तो नहीं, उसके अलावा कोई उसमें दिक्कत नहीं है। बाकी एसएससी के जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें कोई भी ड्रेस कोड नहीं होता है, बस आप कोई भी कपड़ा पहन करके जा सकते हो, बस वो सिंपल होना चाहिए। मतलब एग्जामिनर को उसमें जो होता है वहाँ जो चेक करते हैं उनको फील नहीं होना चाहिए कि आप अपने कपड़े के अंदर कुछ छिपा के ले जा रहे हो। जैसे कि हैवी क्लोथ्स में क्या होता है कि बहुत सारा स्पेस होता है तो उनको डाउट होता है उसमें कि मे बी इसके अंदर कुछ हो, ऐसा चीज़ चुटका वगैरह या जो भी, तो इसलिए वो कभी कभार खुलवा देते हैं और अदरवाइज़ वो ऐसा परेशान तो नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपको फिर भी टेंशन फ्री होकर के जाना है तो जितना हो सके उतना नॉर्मल कैजुअल कपड़ा पहन के जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी ड्रेस के ऊपर उतना टेंशन का बात नहीं है, वो एग्ज़ाम देने आपको दे देंगे, कभी रोकेंगे नहीं वो। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इसके अलावा भी अगर कुछ डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग ssc exams के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो और आपको जनरल स्टडीज़ का कोर्स चाहिए, जनरल नॉलेज का कोर्स चाहिए, अगर आपको कंप्लीट कोर्स की जिसमें आपको सारा कुछ मिल जाए, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, तो आप हमारा जनरल स्टडीज़ का कोर्स ले सकते हो, जो कि आपको हमारे मोबाइल ऐप Exam Cluster में मिल जाएगा।
जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। और ये हमारा जो जनरल स्टडीज़ का कोर्स है वो बहुत ही सस्ता है, क्योंकि अभी इसमें हम लोग रेगुलरली वीडियो डाल रहे हैं तो ये अभी कंप्लीट नहीं है, इसमें हम लोग वीडियोस डालते जा रहे हैं। तो जैसे जैसे ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा इसका प्राइस भी बढ़ जाएगा। तो आप लोग हो सके तो जितना जल्दी हो सके इसे ले लीजिए, क्योंकि बाद में इसका प्राइस हाइक हो जाएगा और अगले मंथ से ही इसका प्राइस हाइक होना शुरू हो जाएगा। तो अगर आप लोग इसे इस मंथ ही ले लेते हो तो आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा ये। तो इस वीडियो को चलिए एंड करते हैं। कुछ भी अगर प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।